रोज़ वाली वही आलू baigan ki sabji खाकर हो गए हैं बोर, तो आज बनाइए बहुत ही टेस्टी मसाला baigan ki sabji. इसके लिए बैगन लेने हैं, मैंने छोटे साइज़ के बैगन लिए हैं, इनको धो करके चार टुकड़ों में कट कर लिया। अब इस सब्जी को लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे। तो यहाँ पर तेल डाला, इसमें हम एक चम्मच जीरा, एक चम्मच सौंफ डाल देंगे, साथ में डालेंगे दो से तीन चुटकी हींग और आधा चम्मच हम इसमें राई भी ऐड करेंगे। इन मसालों को हल्का सा भूनना है। आज की सब्जी में हम लहसुन प्याज कुछ भी इस्तेमाल नहीं करेंगे, बट सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी। जैसे ये मसाले भुन गए, इसमें हमने ऐड कर दिए अपने ये कटे हुए बैगन। तो बैगन को काट के पानी में रखें, नहीं तो ये काले हो जाएंगे। और पानी से निकालने के बाद बस हमने इन्हें इस तरीके से डाल करके भून लेना है दो से तीन मिनट तक। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। तो यहाँ पर हम सिर्फ अभी हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मैंने एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया है। अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक दो मिनट तक और भूनेंगे। अब हमने इसमें डाल दिया वन फोर टीस्पून के जितना मेथी दाने का पाउडर और एक चम्मच नमक, या फिर नमक स्वाद के अनुसार डालें। अच्छे से मिक्स करना है और इसे भूनना है। जितने अच्छे से भुनेगी सब्जी उतनी ही टेस्टी बनेगी। ढक करके हम इसे सॉफ्ट होने तक पका लेंगे। बीच-बीच में आपको ढक्कन हटा करके इस तरीके से बैगन को उलट-पलट देना है ताकि सभी तरफ से बैगन अच्छे से भुने। ये देखिए इस तरीके से हमने इसे बढ़िया से भून लिया है। अब आप देख सकते हैं कि जो बैगन है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गए हैं। मैंने यहाँ पर मेथी दाने के पाउडर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो दाना मेथी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जब बैगन अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें हरी मिर्ची, तो दो हरी मिर्च को ऐसे बीच से स्लिट करके डाल देंगे। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम बाकी के इसमें और भी मसाले डालेंगे, जैसे कि एक चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे, साथ में डालेंगे एक चम्मच अमचूर का पाउडर। खटास के लिए हमें अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करना है तो थोड़ा सा अच्छी क्वांटिटी में डालिएगा। साथ में हमने डाल दिया आधा चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर और बस इसे अच्छे से मिला देना है। अब हम सब्जी को मसाले के साथ भूनेंगे ताकि जो मसालों का टेस्ट और फ्लेवर है वो बैगन के अंदर तक जाना चाहिए। तो बस अच्छे से भून लिया। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी और ये देखिए सारी चीज़ें बढ़िया से भुन चुकी हैं। सब्जी देखने में भी बहुत अच्छी लग रही है। बस ढक करके हम इसे धीमी आंच में दो से तीन मिनट तक और पका लेंगे। अब जो मसाले हैं वो अच्छे से अंदर तक जा चुके हैं। बाद में डाल देंगे काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और ये हमारी बैगन की बहुत ही टेस्टी मसाला सब्जी बनकर तैयार है। इसे गर्मा-गर्म पराठे के साथ खाइए या दाल चावल के साथ साइड डिश के रूप में बनाएं, बहुत टेस्टी लगेगी। बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, ट्राई कीजिए।